सभी दर्शकों को नमस्कार, मैं एसपी निषाद और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel technical Shivji Nishad. दोस्तों, आज के इस नए वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि टैंक फिटिंग और tullu motor कैसे फिटिंग। ये जो आप देख रहे हैं लाइन, ये लोडिंग की लाइन है, पौना की लाइन है। इस जो मिस्त्री ने यहाँ की फिटिंग की है उसने उल्टा कर दिया है। जो लोडिंग का लाइन था उसको आउटलेट में कर दिया है, आउटलेट का लाइन लोडिंग में कर दिया है। ये ओवर लाइन हमने दी हुई है आधा इंच की, और सीधा ये हमने यहाँ पे जो ये वेस्टेज पाइप लाइन है यहाँ उतार दिया है। ये आप देख सकते हैं, ये वो जो एयर पाइप है का लाइन है, और ये यहाँ पे हमने थोड़ी दूर का ये पौना का बनाया हुआ है, सिर्फ ये टी तक, इसके नीचे जो है आधा इंच की लाइन है। ये आउटलेट है, यहाँ पे हमने पौना की लाइन दी है। ये गेट वाल लगाया है पौना का, ये यूनियन है एक पौना का, और यहाँ टी लगाई है। तो हमने एक बुशिंग करके और नीचे जो आधा का है उसके बाद पौना कर दिया है। आप ये लाइन देख सकते हैं, लोडिंग की लाइन है और ये ओवर लाइन है, और जो आउटलेट है वो यहाँ पे हम आपको दिखा रहे हैं। थ्री लेयर का ये टैंक है, पाँच लीटर, पाँच सौ लीटर का ये टैंक है, जो हमको यहाँ पे टैंक फिटिंग करना था और Motor की फिटिंग हम आगे आपको वीडियो में बने रहिएगा, आगे दिखाएंगे। इससे पहले आप ये टैंक का फिटिंग अच्छे से देख लीजिए। इस तरह से हमने यहाँ फिटिंग की हुई है। तो जो मिस्त्री यहाँ पे इस तरह से काम करके गए हैं कि जो आउटलेट है उसको इनलेट बना दिया है और इनलेट को आउटलेट कर दिया है दोस्तों। तो इसमें अब दोस्तों आगे का Motor, यहाँ पे tullu motor हमने फिटिंग किया है। यहाँ जो म्यूनसिपालिटी की है वो डबल लाइन है, दो लाइनें यहाँ पे आई हैं, दोनों लाइनों को हमने जोड़ा है और लोडिंग के लिए जो दिया हुआ है। तो आप यहाँ देख सकते हैं ये Motor का लाइन है यहाँ पे, और ये एक लाइन है जो आप गेट वाल देख रहे हैं, दूसरा वो गेट वाल है। दोनों लाइनें एक को बंद करके आप चालू कर सकते हैं या दोनों साथ में पानी खींच सकते हैं। इस तरह से हमने यहाँ पे कनेक्शन दिया हुआ है। ये लोडिंग का लाइन है, ऊपर से गया हुआ यूनियन है, यहाँ से Motor आप खोल सकते हैं। खोलने के बाद आप Motor को रिपेयर कराने ऐसा कभी समस्या आती है तो उसको ले जा सकते हैं। ये यहाँ पे एक लाइन यहाँ से आई हुई है, ये जो गेट वाल दो लगे हुए हैं, दोनों लाइनों को हमने Motor के अंदर इनलेट किया। ये ये जो दिख रहा है नीचे वाला यूनियन, इससे इनलेट किया है, और ऊपर का यूनियन देख रहे हैं ये आउटलेट है जो लोडिंग के लिए जाता है। और यहाँ पे हमने एक कनेक्शन दिया है कस्टमर की डिमांड के हिसाब से। जो टोटी आप देख रहे हैं कि यहाँ पे हमको एक कनेक्शन चाहिए, तो ये दोनों लाइनें से पानी यहाँ पे आएगा। जिस लाइन में पानी आ रहा है उस लाइन को खोलना है, और जिस लाइन में पानी नहीं आ रहा है उसको वो गेट वाल को बंद कर देना। ये यूनियन ऊपर का यूनियन है, यहाँ से खुलेगा Motor, खोल के आप टंकी को अलग कर सकते हैं। ये गेट वाल बंद करके उधर का खोल दीजिए, और या फिर उधर का खोल के इधर का खोलना है, ताकि आपको एक लाइन का पानी आए और दूसरी लाइन का नहीं आ रहा तो उसको बंद करना, नहीं तो वो दूसरी लाइन में भी पानी जाता रहेगा। इसीलिए जो जिस लाइन से पानी आता है उसी लाइन को चालू रखना है, और जिसमें नहीं आता उसको बंद कर देना है। अगर दोनों लाइनों में पानी बराबर साथ में आ रहा है तो आप दोनों लाइनों को खोल के भी Motor चालू कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।